बैलों से भरा आयसर वाहन भौरासा पुलिस ने पकड़ा, अज्ञात लोगों के खिलाफ प्रकरण दर्ज। भौरासा भौरासा थाना क्षेत्र अंतर्गत ग्राम बोलासा और जंगीपुर क्रॉसिंग के समीप बैलों से भरा आयसर वाहन भौरासा पुलिस ने पकड़ा। शुक्रवार की रात करीब दो बजे भौरासा पुलिस को मुखबिर से सूचना प्राप्त हुई कि एक लाल रंग की आयसर वाहन जिसका नंबर एम पी इकतालीस गा शून्य दो सात शून्य देवास से सोनकच्छ की ओर गोवंश को क्रूरतापूर्वक भरकर वध करने हेतु आयश वाहन में ले जाया जा रहा है। भौरासा पुलिस द्वारा भौरासा थाना प्रभारी संजय मिश्रा के मार्गदर्शन में भौरासा पुलिस नेवरी फाटा पहुंची, जहां कार्यवाही हेतु ट्रक की आड़ में खड़े होकर उल्लेखित ट्रक का इंतजार करने लगे। कुछ समय पश्चात सूचनाकर्ता द्वारा दिए गए हुलिये का ट्रक आता दिखा, जिसे बल की मदद से रोकने का प्रयास किया, लेकिन नहीं रुका और तेजी से देवास की ओर भगाकर ले जाने लगा। इस पर बल द्वारा शासकीय वाहन से ट्रक का पीछा करने पर ट्रक चालक ने अपना ट्रक काकड़दा फाटे से ग्राम काकड़दा की ओर घुमा दिया और अत्यंत तेजी से ग्राम काकड़दा, बोलासा और जंगीपुर गांव क्रॉस कर जलोदिया की ओर बढ़ने लगा। इसी बीच ट्रक को रुकवाने हेतु ग्रामीणों को सूचना की गई थी, जिस पर ग्रामीणों द्वारा बाबू किर निवासी खुर्द पिपलिया के खेत के पास बने नाले पर ट्रक को रुकवाने का प्रयास ग्रामीणों द्वारा किया गया। ट्रक रुकवाने पर ट्रक में सवार चालक व उसके साथी खेतों में लगी सोयाबीन के बीच गिरते पड़ते भागने में सफल हो गए। तभी मौके पर उपस्थित ग्रामीणों की मदद से ट्रक में बुरी तरह से ठूसकर भरे गोवंश को संभाला एवं ट्रक में गिरे पड़े कैदों को संभाला। उक्त ट्रक चला रहे चालक एवं मौके से भागे उसके दो तीन अन्य साथियों का कृत्य धारा चार छह नौ गोवंश वध प्रतिशेष अधिनियम एवं ग्यारह डी पशु क्रूरता अधिनियम का पाया जाने से मौके पर ट्रक एवं बैलों के फोटोग्राफ लिए गए व मौके पर ट्रक क्रमांक एम पी इकतालीस गा शून्य दो सात शून्य को जब्त किया गया। वाहन में भरे बैलों व कैदों को शंकरगढ़ स्थित गौशाला में सुरक्षित छोड़ा गया। उक्त कार्यवाही में सब इंस्पेक्टर राकेश सिंह, प्रधान आरक्षक 180 कमल वर्मा, आर एक हजार चौसठ दीपक वसै, एक सौ सोलह कमल से दो सौ पाँच सुभाष दुबे, आर एक नौ शून्य जितेंद्र तोमर सहित ग्रामवासियों की अहम भूमिका रही। देवास से SB NEWS के लिए आनंद ठाकुर की खास रिपोर्ट।